अक्सर आपने सुरा होगा कि हिंदू धरम में देवी धेवताओं को लसुन और प्याज चड़ाया नहीं जाता लेकिन क्या आपने कभी सूचा है कि ऐसा क्यों होता है? अगर नहीं तो आईए इस वीडियो के जरीए हम आपको बताते हैं कि ऐसा क्यों होता है? नमस्कार दोस्तों, हमारी यूट्यूब चैनल पर आपका एक बार फेसे स्वागत है हमारे हिंदू धरम में अनेक मान्यताएं प्रचलित हैं जिनका हम पालन भी करते हैं शास्त्रों के अनुसार हिंदू धरम में विशेशकर, प्याज और लसुन भगवान को चड़ाने से मना किया गया है इसलिए इन दोनों को किसी भी दार्मिक कारे में प्रयोग नहीं किया जाता और उपवास में भी इने खाया नहीं जाता आज हम जानेंगे कि आकिर हिंदू धरम में प्याज और लसुन को पूजा पाट से वन्चित क्यों रखा गया है हमारे शास्त्रों में लसुन और प्याज के पौदे को राजसिक और तामसिक श्रेनी में रखा गया है राजसिक और तामसिक का अर्थ है जुनून और अज्यानता में व्रिदी शास्त्रों के अनुसार हमें जो भी भूजन रहन करना चाहिए वो सात्विक होना चाहिए जैसे दूर, गी, चावल, आटा डाल, लौकी आदी इसके अलावा, तीखे, खटे, चटपटे, अधिक नमकीन, मिठाईया आदी पदार्थों से निर्मित बोजन को असात्विक कहते हैं जो की रजोगुन में बड़ोतरी करते हैं लसुन, प्याज, मास, मचली, अंडे आदी, जाती से ही अपवित्र हैं और ये राक्षसी प्रवत्ती के बोजन कहलाते हैं हमको इने सात्विक बोजन पदार्थों के रूप में कदापी ग्रहन नहीं करना चाहिए अन्यथा अशान्ती, रोग और चिंताएं, जीवन में बिम बुलाए महमान की तरह गर में प्रवेश कर जाती हैं इसलिए पुरानों में लसुन और प्याज का प्रयोग रसोईगर में निशिद माना गया है इसके पीछे एक पौरानिक कथावी है जिसके अनुसार समुंद्र मंथन के दौरान जब समुंद्र से अमरित का करश निकला था तब भगवान विश्णू सभी देवताओं को अमर होने के लिए अमरित बांट रहे थे उसी दौरान राहो केतु नाम के दो राक्षस भी उनके बीच आकर बैठ गए ऐसे में गलती से भगवान ने उन्हें भी अमरित पिला दिया जैसे ही देवताओं को ये पता चला तो भगवान विश्णू ने अपने सुदर्शन चक्र से उनके धड़ों को उनके सर से अलग कर दिया सिर धड़ से अलग होने तक उनके मुह के अंदर अमरित की कुछ बूंदे चली गई थी ऐसे में राक्षसों का सिर तो अमर हो गया लेकिन बाकी सब नश्ट हो गया लेकिन जब विश्णू जी ने उनपर प्रहार किया था तो खूंद की कुछ बूंदे नीचे गिर गई थी ऐसे में उनी खूंद की बूंदों से प्याज और लहसुन की उत्पत्ती हुई जिसकी वज़े से इने खाने से मुह से गंद आती है इसलिए माना जाता है कि प्याज और लहसुन में राक्षसों का वास है हलाकि अम्रित से उत्पन इन दोनों में रोगों से लड़ने की शम्ता होती है लेकिन राक्षत से उत्पन होने के कारण इन्हें देवी देवताओं से दूर रखा जाता है और भगवान को नहीं चड़ाया जाता इसके अलावा प्याज और लहसुन के जैदा प्रयोग से मनुष्य का मन पूजा अर्चना से बठकता है और दूसरे कारें में जैदा लगने लगता है यही वज़ा है कि हम पूजा पाठ में इन दोनों का प्रयोग नहीं करते इस तरह की और भी दार्मिक जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूले साथ ही अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर कर ये जानकारी उनके साथ भी साजी करें अब हमें इजाज़त दीजिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया